omshanti. एक फरवरी के श्रोतान में आप सबका स्वागत है। उमंग उत्साह के पंखों से उड़ते रहना। परमात्मा कहते हैं कि हिम्मत और उमंग उत्साह के पंखों से उड़ती कला में उड़ने वाले तीव्र पुरुषार्थी भवा। हिम्मत भी रखनी है, उमंग उत्साह भी रखना है। सिचुएशंस आएंगी, प्रॉब्लम्स आएंगी, परिस्थितियां आएंगी, फेस करना है। और सिचुएशंस आएंगी, चाहे लौकिक सिचुएशंस हो चाहे अलौकिक सिचुएशंस हो, स्पिरिचुअल सिचुएशंस, अलौकिक, लौकिक मतलब दुनियावी तरीके से फैमिली पाथ में सिचुएशंस हो, लेकिन तब भी हिम्मत और उमंग उत्साह को कम नहीं करना। उड़ती कला के दो पंख हैं, हिम्मत और उमंग उत्साह। किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए हिम्मत और उमंग उत्साह बहुत ज़रूरी है, चाहे फिजिकल कार्य हो चाहे स्पिरिचुअल कार्य हो। जहाँ उमंग उत्साह नहीं होता वहाँ थकावट होती है और थका हुआ कभी सफल नहीं होता। गलतियाँ होती हैं, मिस्टेक्स होती हैं, गिरते हैं, चाहे स्पिरिचुअल पाथ में हो चाहे फिजिकल लौकिक पाथ में हो, गिरते हैं, ऊपर उठते हैं। लेकिन अगर उमंग उत्साह को छोड़ देते हैं, थकावट महसूस करते हैं, तो आगे बढ़ नहीं पाते हैं, तो सफलता नहीं होती है। तो इसलिए चाहे कुछ भी हो जाए, उमंग उत्साह और हिम्मत आगे बढ़ाते रहे हमें। वर्तमान समय के अनुसार उड़ती कला के सिवाय मंजिल पर पहुंच नहीं सकते, क्योंकि पुरुषार्थ एक जन्म का और प्राप्ति 21 जन्म के लिए ही नहीं, 21 जन्मों के सतयुग त्रेता सारे कल्प की है। द्वापर कलयुग तक हमें प्राप्ति मिलती है, चाहे धन से, चाहे तन से, चाहे मन से, जो भी हम लगाएंगे वो हमारा अच्छा रहेगा, स्वस्थ रहेगा, चाहे धन से, चाहे मन से, चाहे तन से। तो सब समय की पहचान स्मृति में रहती है, तो पुरुषार्थ स्वतः तीव्र गति का हो जाता है कि अरे मुझे इतना गैलप करना है। जैसे कोई अगर एक बच्चा बीच में मिड सेशन में स्कूल को ज्वाइन करे और बहुत ही उमंग उत्साह वाला बच्चा हो, तो वो सारे पिछले हाफ सेशन को भी पूरा पढ़ लेता है, समझ लेता है, आगे बढ़ लेता है, क्योंकि उसको पता है कि प्राप्ति बहुत लंबे समय की है, उसको अगले कई सालों तक इसकी प्राप्ति होगी। लेकिन अगर उसने ये चैप्टर्स छोड़ दिए बीच के छः महीने जो उसने पढ़ाई छोड़ी थी या कर नहीं पाया था, तो उसको नुकसान हो जाएगा। इसी तरीके से हमें भी यहाँ पे गैलप करना है, परमात्मा कहते हैं उड़ती कला में पढ़ना है, क्योंकि हमें 21 जन्म नहीं, हमें कई जन्मों तक द्वापर और कलयुग के भी अंत तक प्राप्ति की महसूसता होनी बहुत ज़रूरी है। तो जब समय की पहचान स्मृति में रहती है तो पुरुषार्थ स्वतः तीव्र गति का हो जाता है। omshanti.